गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। इस वीडियो में हम अशोक के शिलालेख एवं उसके लघु शिलालेख और उसके विषयों के बारे में बात करेंगे। तो देखिएगा, हमने अशोक के प्रारंभिक जीवन के बारे में, उसकी उपलब्धियों के बारे में, साम्राज्य विस्तार के बारे में, उसकी मृत्यु कैसे हुई, इन सब चीज़ों के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। आपको इस चैनल IndiaOldDays पे आपको परीक्षा से संबंधित जो इतिहास विषय है उसके महत्वपूर्ण टॉपिक मिलेंगे। तो देखिएगा, पढ़ते हैं अशोक मौर्य के शिलालेख, ठीक है। तो अशोक के शिलालेख और उसके विषय क्या-क्या थे। अशोक के चौदह विभिन्न राज्याज्ञाओं अर्थात शासनादेश हैं। तो अशोक के चौदह शासनादेश हैं, शासन द्वारा जो आदेश दिए गए हैं वो हैं जो आठ भिन्न भिन्न स्थानों से प्राप्त किए गए हैं। तो अशोक के चौदह विभिन्न राज्याज्ञाएं हैं जो आठ अलग-अलग स्थानों से प्राप्त हुई हैं, जिन्हें वृहद अभिलेख कहा गया है, जिनके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। अब हम अशोक के शिलालेख और उसके विषय के बारे में बात करेंगे, पढ़ेंगे। देखिएगा, धौली एवं जौगढ़ दोनों अभिलेखों पर ग्यारहवें से तेरहवें तक लेख नहीं मिलते तथा उनके स्थान पर दो नए लेख खुदे हुए हैं, जिनमें अंतो सीमांतवासियों तथा जनपदवासियों को दिए गए आदेश हैं। इनको पृथक कलिंग प्रज्ञापक कहा जाता है। तो पृथक कलिंग प्रज्ञापक कौन से अभिलेखों को कहा जाता है? धौली एवं जौगढ़ दोनों ही अभिलेखों को कहा जाता है, क्योंकि इसमें जो ग्यारह, ग्यारहवें से लेके जो तेरहवें तक के लेख हैं वो नहीं मिलते हैं। उनके स्थान पर दो नए लेख खुदे हुए मिले हैं, जिनमें जनपदवासियों और सीमांतवासियों को आदेश दिए गए हैं, इसलिए इनको पृथक कलिंग प्रज्ञापक कहा जाता है, धौली एवं जौगढ़ अभिलेख को, ठीक है। शिलालेख का अर्थ आप देखिएगा, अपन आते हैं शिलालेख पे। तो शिलालेख का अर्थ है शिला पर लिखा गया लेख। ये लेख अशोक के आठ वृहद अभिलेखों पर क्रमानुसार लिखे हुए मिले हैं, जो इस प्रकार से हैं। तो शिला का, शिलालेख का अर्थ क्या होता है? शिला पर लिखा गया लेख, अर्थात पत्थर पर लिखा गया लेख। और ये लेख हैं, ये आठ वृहद अभिलेखों पर लिखे गए हैं। जो भिन्न भिन्न स्थानों से आठ वृहद अभिलेख मिले हैं उन पर ये शिलालेख मिले हैं, जो इस प्रकार से हैं। प्रथम शिलालेख क्या है देखिएगा, इसमें पशु बलि की निंदा की गई तथा समारोहों पर पाबंदी की बात कही गई है। इस आदेश के बाद भी राजकीय पाकशाला में सैकड़ों पशुओं के स्थान पर दो मोर और एक मृग मारा जाता था, अर्थात सीमित पशु हत्या।
दूसरा शिलालेख है उस पर देवानामप्रिय ने मानवों एवं पशुओं के कल्याण से संबंधित अनेक कल्याणकारी कार्य जैसे सड़क निर्माण, कुआँ निर्माण, सड़क किनारे छायादार वृक्ष स्थापित करना, चिकित्सालय की व्यवस्था, समाज कल्याण, मनुष्य व पशु चिकित्सा, न केवल अपने साम्राज्य बल्कि दक्षिण के पड़ोसी राज्यों जो चोल, पांडे, केरलपुत, सत्यपुत तथा पश्चिमी पड़ोसी राज्यों, सीरिया के शासक एंटियोकस एवं उसके पड़ोसी राज्य में भी उपलब्ध करवाई गई। देखिएगा एग्जाम में पूछ लेते हैं शिलालेखों के बारे में, तो उनको आप अच्छे से देखिएगा। शिलालेख थ्री, इसमें क्या है? अशोक के तीसरे शिलालेख से ज्ञात होता है कि उसके राज्य में प्रादेशिक राजुक युक्तों का हर पांचवें वर्ष धर्म प्रचार हेतु भेजा जाता था, जिसे अनुसंधान कहा जाता था। इसमें बचत, धार्मिक नियम और अल्प वेग को धर्म का अंग बताया है। प्रशासन की जानकारी मिलती है इससे। शिलालेख चार, तो धम्म नीति के बारे में विशिष्ट बातें बताई गई हैं। भेरी घोष की जगह धम्म घोष की घोषणा की गई। भेरी घोष अर्थात युद्ध की घोषणा की जगह अब धम्म घोष यानी धर्म की घोषणा की गई है। शिलालेख पाँच, शिलालेख पाँच में अशोक ने लोगों को धम्म में प्रवृत्त करने और धम्म में प्रवृत्त लोगों के कल्याण के लिए शासन के तेरहवें धर्म तेरहवें वर्ष में धम्म महामात्र नामक अधिकारी की नियुक्ति की गई। तो धम्म महामात्र नामक अधिकारी की नियुक्ति अशोक ने अपने शासनकाल के तेरहवें वर्ष में की। ये बात हमें पांचवें शिलालेख पे लिखी हुई मिली है। शिलालेख छः, सक्रिय प्रशासन एवं सुदृढ़ व्यापार की जानकारी मिलती है। धम्म महामात्र अधिकारी कभी भी मिल सकता है अथवा किसी भी समय अशोक से मिल सकता है। धम्म महामात्र वह है, किसी भी समय अशोक से मिल सकता है। उस समय में भी जब अशोक अपने शयन कक्ष में हो अथवा निजी कार्यों में व्यस्त हो, अर्थात आत्मनियंत्रण की शिक्षा यहाँ पे मिलती है। शिलालेख सात, इस अभिलेख में धम्म के स्वरूप को स्पष्ट किया है तथा विभिन्न धर्मों के बीच धार्मिक सहिष्णुता की बात की है। सब मतों के व्यक्ति सब स्थानों पर रह सके, क्योंकि वे सभी आत्म संयम एवं हृदय की पवित्रता पवित्रता चाहते हैं। शिलालेख आठ, धम्म नीति की व्याख्या की गई है। आखेट के बदले धम्म यात्रा को अपनाने की बात की गई है। शिलालेख नौ, विवाह, जन्मोत्सव आदि पर खर्चीले समारोह की पाबंदी की बात कही है तथा ब्राह्मणों व श्रमणों तथा श्रमणों के प्रति आदर रखने, दासों के प्रति करुणा भाव रखने की बातें मिलती हैं। इन कार्यों से स्वर्ग प्राप्ति होने का उल्लेख मिलता है। सच्ची भेंट व सच्चे शिष्टाचार का वर्णन किया गया है।
शिलालेख दस, इस अभिलेख में अशोक विभिन्न संप्रदायों के बीच असंतोष से चिंतित है तथा ब्राह्मणों एवं श्रमणों के प्रति सम्मान भाव रखने की बात करता है, अर्थात राजा उच्च अधिकारी हमेशा प्रजा के हित में सोचें। शिलालेख ग्यारह, धर्म की व्याख्या, धर्म के वरदान को सर्वोत्तम बताया गया है। शिलालेख बारह, स्त्री महामात्रों की नियुक्ति व सभी प्रकार के विचारों के सम्मान की बात कही, धार्मिक सहिष्णुता की नीति। शिलालेख तेरह, इसमें शासन के आठवें वर्ष अर्थात दो सौ इकसठ ईसा पूर्व कलिंग विजय, कलिंग युद्ध, अशोक का हृदय परिवर्तन, पड़ोसी राज्यों का वर्णन मिलता है। इसमें मौर्य साम्राज्य के पश्चिम के पड़ोसी राज्यों का उल्लेख है, जिनके साथ अशोक के राजनीतिक संबंध थे वे इस प्रकार से हैं। एंटियोकस सेकंड जो सीरिया का था, टोलेमी फिलाडेल्फस सेकंड मिस्र का था, मगस सिरीन, अलेक्जेंडर एपिरास, एंटीगोनस गोनाटस मकदूनिया का। ठीक है। शिलालेख चौदह है, धार्मिक जीवन जीने की प्रेरणा दी। तेरह शिलालेखों में जो भी त्रुटि हुई है उनको यहाँ पे सुधारा गया है। तो ये आठ स्थानों से जो मिले हैं, जो वृहद अभिलेख मिले हैं, उन पर ये चौदह बातें बातें लिखी हुई हैं शिलालेखों पर, वही यहाँ पर बताया गया है। तो मौर्य सम्राट अशोक के लघु शिलालेख देखिएगा कौन कौन से थे। अभी हमने मौर्य सम्राट अशोक के शिलालेख पढ़े, अब पढ़ेंगे लघु शिलालेख। तो लघु शिलालेख चौदह शिलालेखों के मुख्य वर्ग में सम्मिलित नहीं है और इस कारण इन्हें लघु शिलालेख कहा गया है। ये निम्नलिखित स्थानों पर मिले हैं। तो जो चौदह जो शिलालेख है ना, वो इनमें नहीं है। अब ये जो लघु शिलालेख हैं ये अलग हैं। देखिएगा ये कौन कौन से स्थानों से मिले हैं। रूपनाथ लघु शिलालेख मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में स्थित है। गुर्जरा मध्य प्रदेश के दतिया जिले में स्थित है। सहसाराम बिहार में स्थित है। भाब्रू वैराट राजस्थान के जयपुर जिले में स्थित है। यह अभिलेख ब्राह्मणों को संबोधित करता है। इसमें अशोक ने स्वयं को मगधाधिराज कहा है। तो अशोक ने स्वयं को मगधाधिराज कौन से अभिलेख में, सॉरी, कौन से लघु शिलालेख में कहा है? भाब्रू जो वैराट राजस्थान के जयपुर में स्थित है, इसमें कहा है। अशोक ने बुद्ध संघ धम्म में आस्था व्यक्त की है, अर्थात वह बौद्ध मतानुयायी यहाँ पर दर्शाया गया है। कनिंघम द्वारा इसे शोध के लिए कलकत्ता म्यूजियम ले जाया गया। मास्की लघु शिलालेख कर्नाटक के रायचूर जिले में स्थित, ब्रह्मगिरी कर्नाटक के चित्रदुर्ग में स्थित, सिद्धपुर ब्रह्मगिरी के एक मील पश्चिम में स्थित, जटिंग राजे रामेश्वर ब्रह्मगिरी के तीन मील उत्तर पश्चिम में स्थित, एरंगुड्डी आंध्र के कर्नूल जिले में स्थित, गोवीमठ मैसूर के कोप्पल नामक स्थान के समीप स्थित, राजुल मंडगिरी आंध्र के कर्नूल जिले में स्थित, अहरोरा उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर ज़िले में स्थित कंधार का द्विभाषीय अभिलेख, यह है दो भाषाओं में, अरामाइक और यूनानी में लिखा गया है। तो कंधार का द्विभाषीय अभिलेख है, यह है दो कौन कौन सी भाषाओं में, अरामाइक और यूनानी में लिखा गया है। अशोक की धम्म नीति के कारण इस क्षेत्र के मछुआरे का, मछुआरों आखेटकों ने अपना पेशा बदल दिया था। निगाली सागर लघु शिलालेख है वो अशोक के शासन के चौदहवें वर्ष दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में इस क्षेत्र का दौरा किया तथा कनक मुनि बुद्ध के स्तूप को दो गुना बड़ा करवाया था। अर्थात यहाँ पर वह बौद्ध अनुयायी दर्शित होता है। यह निगाली सागर अभिलेख हुआ आपका। रुमिनदेई जो नेपाल में स्थित है वो लघु शिलालेख देखिएगा। अशोक के शासन के बीसवें वर्ष इस क्षेत्र का दौरा किया अशोक ने, गया और इस दौरा किया गया और इस स्थान की पवित्रता को ध्यान रखते हुए इस क्षेत्र पर से बलि नामक कर हटाया गया तथा भाग नामक कर एक बट्टा छः से घटाकर एक बट्टा आठ कर दिया गया। अर्थात करारोपण प्रणाली है वो यहाँ पे दर्शाई गई है। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेते हैं कि भाई अशोक ने कहाँ से बलि नामक कर हटाया, रुमनदेही से, और उसको कितना कर दिया था, भाग नामक कर को एक बटा छः से घटाकर कितना किया गया, एक बटा आठ किया गया, और कौन से वर्ष में करा, अशोक ने अपने शासनकाल के बीसवें वर्ष में किया। इस बा, इन बातों का पता कहाँ से चलता है, रुमनदेही जो नेपाल में स्थित है वहाँ के लघु शिलालेख से। ठीक है। स्वर्णगिरी स्तंभ अभिलेख रज्जुक जो जिले का अधिकारी होता था नामक अधिकारी की चर्चा की गई है। स्वर्णगिरी स्तंभ जो अभिलेख है वहां से रज्जुक नामक अधिकारी की चर्चा की गई है। रानी का अभिलेख कौशाम्बी में स्थित है और स्त्री धम्म महामात्र अधिकारी का उल्लेख मिलता है तथा अशोक की प्रधान रानी के रूप में करूवाकी का उल्लेख है जो तीवर की माँ थी। ठीक है। सारो मारो शहडोल मध्य प्रदेश, पन गुडरिया सीहोर मध्य प्रदेश तथा नेतूर और उडेगोलम बेलाड़ी कर्नाटक नामक स्थानों से लघु शिलालेख की दो अन्य प्रतियां प्राप्त हुई हैं। एक अन्य लेख उड्डेगोलन जो बेलाड़ी कर्नाटक से मिला है कि गुलबर्गा जिले में स्थित सन्नाती नामक स्थान से अशोककालीन शिलालेख प्राप्त किया गया है। मास्की, गुर्जरा, नेतूर, उड्डेगोलन के लेखों में अशोक का व्यक्तिगत नाम अशोक मिलता है। इन अभिलेखों में अशोक की उपाधि नहीं मिलती। तो जो मास्की, गुर्जरा, नेतूर और उड्डेगोलन के लेख हैं इनमें अशोक का नाम अशोक मिलता है, इनमें अशोक की कोई भी उपाधि नहीं मिलती है। तो इस वीडियो में हमने अशोक के जो शिलालेख हैं उनके विषय हैं तथा लघु शिलालेख हैं उनके बारे में हमने संपूर्ण जानकारी प्राप्त की। एग्जाम में इनसे बाहर से कुछ भी नहीं आएगा, आप इस वीडियो को अच्छे से देखिएगा। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।